सबी दोस्तों का वेलकम है दोस्तों तो आज गाउं में आए हुए तीसरा दिन है हमारे को और आज का दिन देखते हैं किस तरह कटता है तो आज घुमेंगे गाउं में देखते हैं क्या देखने लाइक न जा रहा है तो आप वीडियो में बने रहिए काफी इंजोई मिलने व रात गाउं की तो बहुत मज़ेदार कटी है तो अब इस टार्ट करते हैं दिन देखते हैं क्या-क्या नजारे मिलते देखने के लिए तो दोस्तो आज हम आए हैं जंगलों के बेर फाट गया है इसके पर लगे लगे यही हम मार्केट से खरीबते हैं और यहां पर यह ज्यादा कोई तोडने नहीं आता है तो अब इनका टेस्ट आपको बताता हूं कि कैसे हैं ये खाने में तो वीडियो अंत तक देखते रहिए अब बेर तोड़ रहे हैं उपर है अब दिखाता हूं बेर कैसा होता है यहां का यह है यह बेर अग्रम देशी मीठे बेर है अग्रम मीठे खटे मीठे वीडियो लाइक कर देना सस्क्राइब अग्रम जारे हैं दूसरे बेर के पेड़ तो अभी आगे हैं वहां पे जारे हैं और यह हमारी चिल्लर पाटी है तो अब चलते हैं दूसरे पेड़ अग्रम अग्रम देखते हैं वहां पेड़ हैं और काफी मीठे हैं तो अब चलते हैं उस पेड़ के पेड़ पर तो देखते हैं कि आहां के कैसे हैं बेर तो दोस्तों इस समय दुपहरी का टाइम हो रहा है तो पेड़ के भी बेर हम टेस्ट करके देखेंगे और आपको बताएंगे तो देखिए पूरे बेर पीछे हुए हैं जब बेर पक जाते तो अपने आपी नीचे तूट के गिर जाते हैं और हमारी जितनी चिलर पाटी वह तोड़ने के लिए और ये देखिए बेर है तो बहुत मीठे बेर है इस बेर के भी तो अभी हम कुछ अपने घर के लिए भी लेके जाएंगे यहां से बेर आपको देखने में हरे लग रहे हैं पर ये हरे नहीं है ये बहुत ही मीठे बेर है तो सहरों में तो दोस्तों बेर सो रुपे किलो, साट रुपे किलो ऐसे मिलते हैं और यहाँ पर लूट लो चाहे जितने लूट सको तो अभी हम लूटते हैं बूरा भरके और खाएंगे और घर पे भी ले जाएंगे तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है और बीनने में लगे हुए हैं अब यहाँ पर देख रहा है यह लड़का भी बेर उठा रहा है और खाते भी जा रहा है तो दोस्तों गाउं का ऐसे ही नजारा होता है यहाँ पर खाने पीने की कोई कमी नहीं होए बस आप निकल जाएए घर से जंगलों में और यहाँ पर बहुत कई तरह के जो पेड़ होते हैं यहाँ पर अभी आम का सीजन नहीं था तो अभी कुछ एक दो महीने बाद माई जून के समय आम भी यहाँ लगने शुरू हो जाएंगे उस समय तो मैं सहर में रहूंगा तो अभी तो बेर का टाइम है और देखिए सारे लड़के चड़े हुए हैं पेड़ पे और मुझे पेड़ पे नहीं चड़ना आता इसलिए मैं नीचे ही बेर उठा रहा हूं यह लोग बस डाल हिला दे रहे हैं और बेर जब नीचे गिरते हैं तो मैं वो ही उठा लेता हूं क्योंकि गाओं के लड़के जो होते हैं वो काफी तेज होते हैं इन कामों में पेड़ पे चड़ना हो या नदी में तैरना हो तो अभी नदी की वीडियो भी आएगी तो आप देखना आपको हो सकता है यह वीडियो कई दिनों बाद मिल रही हो तो इस समय अभी मार्च का टाइम चल रहा है तो देखते हैं तो बहुत बेर हमने उठ्षा लिए हैं अब हम घर के लिए भी निकलना चाहते हैं हम अपने जितनी चिल्लर पाटी है इनको कहते हैं कि चलते हैं घर देखिए बेर एकदम पके हुए है एक दम ये यलो कलर जब हो जाता है ना तो ये बहुत मीठे हो जाते हैं उसके बाद इन पर रेड कलर आ जाता है तो अब हमने बेर बहुत इघटे कर लिये हैं आप चाहिँ पहुचे तो बहुत ने ही पहला है तो बढ़ो स्कुर्ण भीच्ण में रखना है जाता है एंदैका कर लिए ये अच्छा फुर्ण को पुरे के वह हुचक्त आप्षण पाउच्ण पेड़ात्य। अब चलते हैं घर के तरफ और आपको फिर मिलते एक नेश्ट वीडियो में चैनल सस्क्राइब करके रखिए बहुत टाइम हो गया हमको यहां पर ढाई से तीन घंटे हो गया है आए हुए अब हम निकलते हैं घर के घर पे फिर मिलेंगे अपना ख्याल रखिए